दोस्तो जवानी के चलते ही हमारे दिमाग में एक कोमन सवाल आता है कि या लड़कियों को इंप्रेस केसे करें अब अगर तुम लोग अपना टीनेज पिरेट क्रोस कर चुके हो तो तुमारे दिमाग में भी ये सवाल कई बार आया होगा क्या खिर हम लड़कियों के सामने अपने इंप्रेसन केसे जमाए क्या ऐसा करें कि लड़किया हमारे लिए पागल हो जाए मैं तुम्हें कोई लंबा लेक्शन नहीं दूँगा इस वीडियो में मैं सिर्फ चार बोडी पार्ट्स के बारे में बताने वाला हूँ जिस पे अगर तुम लोगोंने काम करना शुरू किया तो लड़किया तो तुमसे इंप्रेस होई जाएगी लेकिन साथ में इस से तुमारी सोसल और पसनल लाइप पे भी काफी अच्छा असर पढ़ेगा बस यू समझलो कि सिर्फ इन चार बोडी पार्ट पे वाक करने के बाद तुम बंदर से सिकंदर बन जाओगे ना तुमें साल भर की फीस भर की जीम जोइन करनी है ना ही प्रोटिन के डिब्बे पीने है और ना ही कोई डाइट फोलो करनी है सिर्फ इन चार बोडी पार्ट पे फोकस करो फिल लाइप सेट है एंड वीडियो को लास्ट तक देखना क्योंकि वीडियो में तुमारे लिए कुछ सर्प्राइज भी है तुमने बाहू बली मुवी का वो सिंतो देखा ही होगा जिसमें बाहू बली सिउगामी की एक उंगली कस के पकड़ लेता है और इसलिए सिउगामी उसका नाम बाहू बली रखती है वो तो फिलम थी लेकिन रियल लैप में भी हातों का मजबूत होना बहुत जरूरी है क्योंकि ये आपके पस्टनलेटी का एक हिस्सा है और ये तभी पोसिबल है जब तुमारे हात स्टोंग होते है तो देखो सबसे बेले तुम्हें अपने हातों को मजबूत बनाने के लिए पूल अप्स, पूस अप्स और ग्रीप एक्सरसाइज कर सकते हो इसके अलावा अगर तुम्हें मसल्स को स्टोंग और फ्लेक्सिबल बनाना है तो सेडो वोक्सिंग भी कर सकते हो हातों के बाद आप बोडी का सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है ट्रेप्स ट्रेप्स आपके सोल्जर्स के पास होती है और ये एक पावरफुल और मस्कुलर पस्टनलिटी का इंप्रेशन देती है ये मसल्स सिर्प आपके आपर बोडी को अट्रेक्ट्व नहीं बनाते है भलके आपको एक डोमिनेंट लुक भी देते है देखो ट्रेप्स हमारी बोडी का एक इसा पार्ट है जिसे हर कोई आराम से नूटिस कर सकता है और एक मज़े की बात बताऊं कई बार हमारे ट्रेप्स से देखके बूरे लोग हमेसा दुर रहते हैं लड़किया इन ही ट्रेप्स को देखके बिना कुछ किये ही इंप्रेस हो जाती है अब इतना सून के तुम जरूर सोच रहे होंगे कि इसके लिए कौन से एक्सरसाइज करनी चीए देखो पहले के जमाने में जो योध्धा होते थे उनकी मरदानकी का अंधाजा उनकी चेष्ट देखके लगाया जाता था वो लोग अपनी बोडी इस तरह से बनाते थे कि लोगों को ध्यान सबसे बेले उनकी चेष्ट भी जाता था वो कहते हैं ना कि मुसीवत आने पे कुछ लोग पीछे हड़ जाते हैं लेकिन अशली मर्दे सीना खोल के सामने खड़ा हो जाते हैं अब देखो लोग अकसर सीना चोड़ा करने के लिए जीम वगेरा जाते हैं घंटो घंटो तक exercise भी करते हैं लेकिन अगर तुम ये वीडियो देख रहे हो तो तुम्हें कई जाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है वो exercise ये पूसप्स मैं तुम्हें एक सिंपल तरीका बताता हूँ ये तुम्हें एक दो हपते तक करना है उसके बाद फिर डेस के ये फिर चेयर के उपर पुसप से कर सकते हो एंड फाइनली कुछ हपतो बाद तुम जमीन पे आराम से पुसप लगा पाओगे एक अच्छी स्मेल एक strong masculine personality का सबसे वड़ा हतियार होता है साइन्स केता है कि जब हम कोई खुसबू मेसूस करते हैं तो हमारे दिमाग क्यों all factory receptors active होते हैं इस वज़े से एक attractive और masculine खुसबू ना सिर्प लोगों का ध्यान किस्ते हैं बल्कि आपके आसपास एक positive aura भी बनाती है उसके लिए आपको चाहिए एक अच्छा perfume बढ़ जैसे ही अच्छे perfume का नाम आता है हमारे दिमाग में important महेंगे perfume आता है जो बहुत costly होते हैं अब आपको यसे perfume चूस करने चीए जिनके fragrance strong और mainly हो और साथ ही सस्ते हो और इसके लिए तुम्हें एक दुकान से दुसरे दुकान पे जाने की जरूरत बिल्कुल नहीं है क्योंकि Laugh French का ये इनवोक खास उन लोगों के लिए बनाए जो अपनी personality का एक अलग benchmark set करना चाहता है यानि कि एक बार इसे लगाने के बाद तुम सुवा के 9 से साम के 6 वजे तक महिकते रहोगे इनवोक का ये perfume में एक organic luxury perfume होता है जो काफी सारे natural ingredients से बना है जो fragrance और packaging दोनों की quality में imported perfume जैसा है जो instantly लोगों को attract करता है सबसे बड़ी बात ये है कि luxury brand होने के बाद भी आपके बज़ेट में बड़े आराम से fit हो जाता है तो आपको coupon code यूज़ करना है laugh friendship 5 जिससे मिलेगा आपको 5% का discount तो आप इससे बेले कि ये out of stock हो जाए वीडियो खतम होने के बाद description में link है comment section में भी link दे दिये एक बार buy करके देखना तो चलते हम वीडियो की तरफ अब बात करते हैं body के important part की जो है jaw line देखो जो line हमारी attractive personality का एक इसा part है जिसे कभी हमने serious नहीं लिया लेकिन तुम मानो या ना मानो एक सही jaw line से personality में काफी फरक पड़ता है अगर तुमारी jaw line साप और structured है तो तुम automatically दुसरों को मुकाबले ज़्यादा attractive दिखते हो अब सवाल आता है कि भाई वो सब ठीक है लेकिन jaw line तो हमारी genetics पे depend करती है हम उसे कैसे improve करें तो इसका जवाब बिल्कुल simple है देखो jaw line को tone करने के लिए तुम काफी सारी facial exercise ट्राय कर सकते हो ये सारी exercise तुमें सिर्फ कुछ links में आराम से YouTube पे मिल जाएगी बस regular exercise करो और कुछ हपतों में तुम्हें फरक दिखने लगेगा इन सारे body parts पे अगर तुम regular work करोगे तो सिर्फ कुछ ही महीनों में तुम्हें एक अलाग इंसान बन जाओगे अब बात आती है उस surprise की जिसके बारे में मैंने तुम्हें वीडियो की सुरुआत में बताया था देखो मैं खुद अपनी school life में अपने looks को लेके काफी परिसान था और एक लंबे अर्थ से के बाद मुझे समझ में आया कि ज्यादा तर लड़के को same गलतिया करते हैं अब कहीं सालों का experience और काफी सारी books study करने के बाद मुझे समझ में आया कि अगर हर लड़का सिर्फ इन बातों पर focus करें ना कि सिर्फ लड़कियां उसके और attract होने लगेगी बलकि उसके professional और social life में भी काफी positive changes आ जाएगा और ये point तुम्हें आज follow करना है नमबर वन, dark circle के problem आजकल काफी common हो गई है ये अक्सर stress, ठकान और sleep deprivation की वज़े से होता है ये ना सिर्फ आपको ठका हुआ दिखाते हैं बलकि आपके oral personality को भी dull बनाते हैं डर्मटो लोजिस्ट के अनुसर proper blood circulation और hydration की कमी के कारण dark circle होते हैं जब आप सो नहीं पाते हैं तो skin के नीचे की blood vessels dilate हो जाती है जिससे pigmentation जादा noticeable हो जाता है dark circles को दूर करने के लिए सबसे ज़रूरी चीज है proper sleep भर रात कम से कम 7-8 घंटे की नीन देना आपके skin tone को maintain रखता है नमबर 2 देखो ज़्यादा तर लड़के dressing sense को लेके बिल्कुल serious नहीं होते है इंफेक्ट में भी अपनी जवानी के दुरान और उसके बाद के कुछ सालों तक dressing को लेके बिल्कुल serious नहीं था लेकिन फिर मेरी समझ में आया कि एक अच्छी dressing होना कितना जरूरी है अच्छी dressing sense किसी भी इंसान की personality का सबसे पहला impression होती है कई सारी studies ने ये दिखाया कि आपके कपड़े आपके self perception को बढ़ाते हैं जिससे आप ज़्यादा confident feel करते हैं ये in close cognition कहलाता है जिसमें आपके कपड़े ना सिर्फ आपके behavior को बलकि दुसरे लोग आपको केसी नजर से देख रहे हैं इसको भी impact करता है आपके कपड़े perfectly fit होना चीए क्योंकि अच्छी fitting आपके body को highlight करती है और आपको stylish और organized look देती है formal suits भे आपके poor look को enhance करते हैं और जैसा कि मैंने बताया कि आपको अच्छी smell चीए तो आप invoke का perfume जरूर try कर सकते हो तो link मैंने description और comment में दे दिए आप अगर इस वीडियो में बताई गई बातों से आपको कुछ फाइदा हुआ है तो इस वीडियो को like और share जरूर करें फिर से लोटेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद